नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं महाख़बर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें शेर करें मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में चीतों की मौत पर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष अकलेश यादों ने प्रतिक्रिया दी है सपानेता ने मांग की है कि चीतों की मौत के मामले में दंदात्मक कारवाई होनी चाहिए उन्होंने इस मामले में भारतिय जन्ता पाटी पर सीधा हमला बोला है अकलेश यादोंने एक ट्वीट किया है और ट्वीट के जड़िये उन्होंने कहा है कि कुनों में तीसरे चीते की मौत दरशल प्रसासनिक हत्या है केवल राजनितिक प्रदरशन के लिए जो भाजपयों ने मजमा खड़ा किया था उसका यह भी दाई तो बनता था कि विदेसी चीतों को बिमारी से बचाया जाए साथ ही वहां आपसी संघर्स से भी सुरक्षित रहने का महौल उपलब्द कराया जाता सपानेता ने कहा कि ये जानवरों पर कुरूरता का असपस्ट और साथ मामला है इस मामले में दंडात्मक कारवाई होनी चाहिए महत्वकांची परियोजना के तहट प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले साल 17 सितंबर को अपने 72 जनम दिन पर मध्य प्रदेश के कूनों में नाम बीबिया से लाये गए आठ चीतों के पहले जथे को एक प्रतक बाड़े में छोड़ा था इन चीतों में 5 मादा और 3 नर चीते थे 12 चीतों को दक्षिन अफरिका से लाया गया इस तरह के दूसरे कारेक्रमों में 12 चीतों को दक्षिन अफरिका से लाया गया था और 18 फरवरी को कूनों में छोड़ा गया था नाम BBI चीतों में शामिल साशा नामक चीते की मार्च में गुर्दे से संबंदित बिमारी के कारण मौथ हो गई थी वही दक्षिन अफ्रीका से लाए गए चीता उदय की 13 अपरैल को मौथ हो गई थी उधर केंद्रिय पर्यावरनेयों वन मंतराले ने सोमवार को कहा था कि जून में मौनसून की सुरुवात से पहले मद्यप्रदेश के कुनो राश्विय उद्यान में अनुकूल शीवरों से पांच और चीतों को स्वचंद वीचरन के लिए छोड़ा जाएगा इसमें तीन मादा और दो नर चीते हैं चार को के अनुकूल शीवरों से मुक्त परिस्थिती में छोड़ा जाएगा जानवरों को आहाम तोर पर मौनसून के मौसम में जंगल में नहीं छोड़ा जाता क्योंकि कठोर मौसम स्थिती उसके लिए भोजन और आसरे ढूंडना तथा नए बातावरन के अनुकूल होना मुश्किल बना देता है मंतराले नहीं यह भी कहा कि चीतों को के अनपी से बाहर जाने दिया जाएगा और उन्हें तब तक आवश्यक रूप से वापस नहीं लाये जाएगा जब तक कि वे उन छेत्रों में प्रवेस न करें जहां उन्हें महत्वपूर्ण खत्रा हो इस सम्मन में एक अधिकारी ने कहा कि महत्वपूर्ण खत्रे के छेत्र का अर्थ गैर वन छेतरों से है जहां वन विभाग के पास अपेक्षित प्रबंधन प्रणाली नहीं है नामीबिया से लाए गए आठ चीतों में से अब तक चार को के इन पी में अनुकूल शीविरों से मुक्त परिस्थिती में छोड़ा गया है अब देखना यह दिल्चस्प होगा कि जिस तरह से चीते के प्रोजेक्ट पर खुल कर अखिलेश यादव बोलना सुरू किये हैं अब विपक्ष इस पर क्या बात करेगा क्यूकि माने नमाने नरिंद्र मोदी के इस प्रोजेक्ट पर जिसे उन्होंने जनम दिन पर तोहफे के तौर पर देश को दिया था यह महत्वकांची योजना थी और इस प्रोजेक्ट पर देश के कई करोड रुपे खर्चुए हैं लाजमी है कि धीरे धीरे सभी राजनितिक पार्टियां इस तरफ भी ध्यान करेंगी और उसका हिसाब भी मांगेंगी अब इस पर भाजपा का क्या स्टेंड होगा ये देखना दिल्चस्प होगा